Hello friends, welcome back to my channel. आज का वीडियो एक स्किन केयर से रिलेटेड वीडियो होने वाला है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप किस तरीके से अपनी स्किन को यंगर बना सकते हैं, कैसे अपनी स्किन को you know like smooth texture दे सकते हैं। अगर आपके फेस पर काफ़ी ज़्यादा पिगमेंटेशन के मार्क्स हैं, मेलास्मा की आपको प्रॉब्लम है, झाइयों की प्रॉब्लम है, साथ ही डार्क सर्कल्स की प्रॉब्लम है। सो, आज हम करने वाले हैं एक डीआईवाई फेशियल जिसमें हम यूज़ करने वाले हैं बनाना का। क्या आप जानते हैं आपके हेल्थ के अलावा बनाना आपकी स्किन के लिए एक काफ़ी इफेक्टिव इंग्रेडिएंट है। ओवरऑल हेल्थ को इम्प्रूव करने का काम करता है बनाना। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे हाफ बनाना का यूज़ करा है और इसे हम फॉर्क की हेल्प से थोड़ा सा मैश कर लेंगे, थोड़ा सा प्यूरी टेक्सचर में हम इसे ले आएंगे और फिर हम इसमें ऐड करने वाले हैं अपना मैजिकल इंग्रेडिएंट, वो मैं अभी आपको आगे वीडियो में बताने वाली हूँ। बनाना में पोटेशियम होता है जो कि आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है और डिहाइड्रेटेड स्किन को मॉइस्चराइज करने का काम करता है। Banana contains vitamin B that protects your skin against free radicals. Banana have vitamin A that heals your dry skin, fades acne scars and dark spots. इसके अलावा हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं किशमिश का। I know raisins are used for eating, but do you know कि रेजिन्स आपकी स्किन के लिए कितने अच्छे तरीके से काम करते हैं? अगर आप नहीं जानते हैं तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि रेजिन्स हमारी स्किन के लिए कितने अच्छे तरीके से काम कर सकते हैं। रेजिन्स में होते हैं काफी ज्यादा अमाउंट में एंटीऑक्सीडेंट जो कि आपकी स्किन को एजिंग करने से रोकते हैं। The antioxidants present in raisins are excellent for your bacterial infections on your face such as acne and pimples. अगर आपको चेहरे पे काफी ज्यादा पिंपल्स और एक्ने की प्रॉब्लम है तो रेजिन्स में जो एंटीऑक्सीडेंट्स हैं पिंपल्स और एक्ने को काम करने का काम करेंगे, आपकी स्किन को कूल डाउन करेंगे, साथ ही एक्ने के बाद जो स्कार्स हो जाते हैं उन्हें फेड करने का भी काम करते हैं। सो, मैंने यहाँ पर तीन से चार घंटे के लिए रेजिन्स को सोक करके रखा है वाटर में और हमने यहाँ पे वन टेबल स्पून ऑफ रेजिन्स का यूज करा है। सो, अब टाइम है बनाना और हमारे रेजिन्स को अच्छे से मैश करने का। तो हम इन दोनों चीज़ों को आपस में मिक्स करने वाले हैं। बनाना में काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में फाइबर होता है जो कि हमारी स्किन को क्लियर करने का काम करता है। इसके अलावा जो हमारी रेजिन्स है उसमें होता है विटामिन बी जो कि आपकी ओवरऑल स्किन, हेयर और हेल्थ को मेंटेन करने का भी काम करती हैं। विटामिन सी होने की वजह से ये आपकी स्किन को यंगर लुकिंग लुक देने का काम करता है। इसके अलावा अगर आपको सनबर्न की प्रॉब्लम है, अगर आपके चेहरे पर सन टैन की प्रॉब्लम हो गई है तो ये सन टैन को भी कम करने का काम करते हैं। इस होम रेमेडी को आपको वीक में एक बार नियम से इस्तेमाल करना है, तभी आपको इसके रिजल्ट देखने को मिलने वाले हैं। इंस्टेंट रिजल्ट्स के लिए इस फेशियल को आपको 10 से 15 मिनट के लिए अपने पूरे चेहरे पर अच्छे से मसाज करते हुए करना है। सो, अभी तो हम यहाँ पे फोर्क की हेल्प से इस तरीके से इसे मैश कर रहे हैं। आप चाहें तो यहाँ पर ब्लेंडर का भी यूज कर सकते हैं।
बनाना हमारी स्किन को क्लियर करने का काम करता है, हेल्दी स्किन पाने में मदद करता है। अगर आपको झाइयों की प्रॉब्लम है, चेहरे पर पुराने दाग धब्बे रह गए हैं, टीनेज के टाइम के के पिंपल्स, एक्ने के मार्क्स अगर आपके चेहरे पर रह गए हैं तो आप इस रेमेडी को एक बार ट्राई करके देखें। हमारी ये प्यूरी बन के बिल्कुल रेडी है। लास्ट में मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ एक चम्मच रॉ मिल्क का। रॉ मिल्क में होता है लैक्टिक एसिड, जो आपकी स्किन से पिगमेंटेशन रिमूवल का काम करता है। कच्चा दूध तो वैसे भी हमारे चेहरे के दाग धब्बे कम करने का काम करता है। अब इस रेमेडी को हम अपने पूरे फेस पर लगाएंगे। आप कोशिश करें कि इस रेमेडी को हमेशा फ्रेश ही बनाकर रखें। आप चाहें तो इसे एक दो दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं, बट उससे ज़्यादा आपको इसे स्टोर करने की ज़रूरत नहीं है। सो चलिए चलते हैं एंड इस रेमेडी को अपने पूरे फेस पर लगाते हैं। सबसे पहले आप अपने बालों को अच्छे से टाई अप कर लें किसी हेडबैंड की हेल्प से, और उसके बाद अपने पूरे फेस पर बनाना और किशमिश के इस प्यूरी से हमें मसाज करना है। तो देखिए अब आप मैं अपने अंडर आइज के नीचे कर रही हूँ। अगर आपको डार्क सर्कल्स की प्रॉब्लम है तो भी आप इसे कर सकते हैं। ये आपके डार्क सर्कल्स को कम करने का काम करती है। साथ ही अगर आपको you know like जब हम थ्रेडिंग कराते हैं, शेविंग करते हैं अपने फेस की, तो हमें टाइनी टाइनी से रेड बम्प्स हो जाते हैं। सो ये हमारे रेड बम्प्स को भी बिल्कुल काम करेगी और आप इसे आफ्टर शेविंग जेल की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप शेविंग करने के बाद, थ्रेडिंग कराने के बाद या फिर वैक्सिंग करने के बाद अपने फेस पर या अपनी स्किन पर बनाना और रेजिन्स को इस तरीके से यूज करेंगे तो आपकी स्किन बिल्कुल काम डाउन हो जाएगी। आप इस तरीके से कुछ फेशियल स्टेप्स भी कर सकते हैं जिससे कि आपको बहुत हेल्प मिलेगी। ये आपका फेशियल टेक्सचर इंप्रूव करने में हेल्प करने वाले हैं। सो, अब टाइम है इसे अच्छे से मसाज करने का। हमें इसे कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए अपने फेस पर बहुत अच्छे से मसाज करनी है। सो, यहाँ पे मुझे मसाज करते हुए 5-7 मिनट के लिए हो गए हैं और आप चाहें तो इसे 10-15 मिनट मसाज करें, उसके बाद आप नॉर्मल पानी से अपने फेस को वॉश कर सकते हैं। इस फेशियल को रेगुलरली वीक में एक बार करने से आपके डार्क सर्कल्स गारंटी से बिल्कुल खत्म होने वाले हैं। एट आवर्स की आप लोग प्रॉपर स्लीप लें। मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स आते हैं कि हमें डार्क सर्कल्स की प्रॉब्लम है, तो आप बनाना को अपने अंडर आइज में यूज़ कर कर देखें। बनाना काफ़ी अच्छे से अंडर आई जेल की तरह भी काम करता है। और अब मेरी फेशियल ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई है। अच्छे से आपको इससे मसाज करनी है। तो चलिए अब मैं आपको वॉश कर कर अपना चेहरा दिखाने वाली हूँ। वॉश करने के बाद आपके चेहरे पे बहुत ही अच्छा ग्लो आता है, आपके पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम सॉल्व होती है। सो वीक में एक बार आप इस जापानीज स्किन सीक्रेट को ट्राई करके जरूर देखें एंड then आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। मैं आप लोगों से फिर मिलूंगी एक नए वीडियो में। तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप नए हैं तो, और मुझे अपना सपोर्ट ज़रूर दिखाइएगा। Thank you.